Hello everyone, I am Neha and welcome back to my channel. In this video we will talk about crowd, crowd behavior, theories of crowd behavior. ये तीनों टॉपिक बहुत ही बार आ चुका है। अभी जो एग्ज़ाम्स हुए थे अगस्त 2022 में, उसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ था। सो, मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और वीडियोस बनाने का, ठीक है, जो आपके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो सबसे पहले हम Crowd के बारे में जान लेते हैं। Crowd क्या है, एक social psychology का ब्रांच है जिसमें which is concern with the behaviour and thought process of individual crowd members and the crowd as a whole. ठीक है, A study of the dynamics within large group of people and the nature of the relationship between the individual and society. ये एक लार्ज ग्रुप होता है लोगों का, जिसमें कि एक सोसाइटी और इंडिविजुअल के बीच में रिलेशनशिप होता है। ठीक है, तो इसको कुछ साइकोलॉजिस्ट ने एग्ज़ाम वो डेफिनेशन दिए हैं, उसको देख लेते हैं। तो किम्बल यंग ने 1942 में डेफिनेशन दी थी, a crowd is a gathering of a considerable member of the of person around a centre और पॉइंट और कॉमन अट्रैक्शन। ठीक है, कोई कॉमन अट्रैक्शन होता है आ, या फिर कोई कॉमन पॉइंट होता है, सेंटर होता है, जिसके अराउंड सभी पर्सनस क्या होते हैं, नंबर ऑफ पर्सन क्या होते हैं, गैदर होते हैं। ठीक है, मान लीजिए कि कोई सेल लगी है, वहाँ पे सभी लोग गैदर हुए हैं, तो ये क्या हुआ कि एक कॉमन अट्रैक्शन है क्या, सेल। ठीक है, तो उसका उसकी वजह से लोग वहाँ पर गैदर हुए हैं। ठीक है, अब आते हैं एशलमैन एंड कैशियन कैशियन इन 1983 में इन्होंने डेफिनेशन दिया था, टेम्परेरी और transitory groups of people in face to face connect who share a common interest और फोकस ऑफ अटेंशन। जैसे कि अभी मैंने बात की कि सेल की, तो टेम्परेरी एक होता है, सेल में अगर लोग मिलते हैं तो टेम्परेरी होता है, एंड ट्रांसिटरी मीन्स होता है कि कुछ देर के लिए ग्रुप में मिलते हैं, जो फेस टू फेस होते हैं, कांटेक्ट होता है उनका। हाँ, और क्या होते हैं, शेयर अ कॉमन इंटरेस्ट। क्या कॉमन इंटरेस्ट होता है उन लोगों में, फोकस ऑफ अटेंशन क्या होता है, सेल का, शॉपिंग करना। ठीक है, ये होता है Crowd. हमारे सिलेबस में Crowd की थ्री theories दी गई हैं, classical theory, convergent theory and group mind theory. हम इसको वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सो, सबसे पहले हम Classical Theory पे आते हैं। तो Classical Theory डेवलप की थी चार्ल्स मारी मारिया ऑगस्टिव ली बॉन ने इन 1895 में। इन्होंने एक बुक लिखी थी, या आप बोल सकते हैं कि स्टडी की थी, the crowd study of the popular mind in 1895 में। उसी में इन्होंने Classical Theory को मेंशन किया था। इन्होंने बोला था कि जो Crowd है वो एनोनिमिटी And sometimes generate emotions. ठीक है, एनोनिमिटी मीन्स होता है कि गुमनाम, मीन्स कि एक ऐसा Crowd जिसमें कोई किसी को जानता नहीं है। ठीक है, बस क्या होता है कि एक इमोशन जनरेट होता है और उसके थ्रू वो अपने जो इमोशंस को शो करते हैं। ठीक है, उस Crowd के थ्रू। तो different individual in a group do not think individually, अपना इंडिविजुअली थिंक नहीं करते हैं, but they think experience and act through the group mind. जो लोगों का ग्रुप होता है उसी ग्रुप के माइंड के थ्रू वो एक्ट करते हैं, अपना इंडिविजुअली कोई भी फीलिंग्स नहीं होती है उनकी। When individual collect in a crowd, their individual mind become a part of the collective mind. जब एक Crowd कलेक्ट होता है तो वो इंडिविजुअल माइंड क्या होता है, कलेक्टिव माइंड बन जाता है। ठीक है, लोगों का माइंड जो है एकदम कलेक्ट होके एक माइंड क्रिएट हो जाता है। उसी माइंड के through its own way and formulates its own ideas and thoughts which the individual mind do not formulate in their individual capacity. जब कलेक्टिव माइंड हो जाता है तो फिर वो माइंड क्या होता है, ग्रुप के थ्रू ही वो अपने आइडियाज़ और थॉट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। इंडिविजुअली अपने थॉट्स को कोई भी फॉर्मुलेट नहीं करता है। ठीक है, कोई कैपेसिटी नहीं होती है। तो यहाँ पे जो एम्फेसिस होता है was given on unconscious motives. Unconscious motives means कि जो आप क्या कर रहे हैं अपने अनकॉन्शियस मीन्स कि अपना एग्रेशन, अपना एंगर इस Crowd के थ्रू शो कर रहे हैं। मान लीजिए हम एक एग्जांपल लेते हैं कि बहुत ही ज़्यादा एक क्या कहते हैं कि एक प्रोटेस्ट होता है जिसमें बहुत ही ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट को और इन लोग जो सिविलियंस होते हैं उसको लोग हर्ट करते हैं, तो वो एक तरीके का इस तरीके का Crowd होता है जिसमें लोग अपने छुपे हुए आ, छुपे हुए फीलिंग्स को उस ग्रुप के थ्रू बाहर निकालते हैं। ठीक है, तो ये आ, क्या हो गया, Classical Theory. ठीक है, ओके, अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हो रही है कन्वर्जेंस थ्योरी। इस थ्योरी को भी गेस्ट लेबॉन ने ही डेवलप किया था 1895 में, उसी अपनी जो उन्होंने स्टडी की थी उसी में मेंशन किया था बुक में। बेसिकली इसका जो कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस है वो है कि collective behaviour that assumes that mobs, mobs means crowd, basic basically इनका सोशल मूवमेंट्स मूवमेंट्स होता है, and other form of mass action occur when individual with similar needs, values, goals और पर्सनैलिटीज़ कम टुगेदर। मान लीजिए कोई सेमिनार हो रहा है, उसमें सभी लोग क्या होते हैं उस सेमिनार में आए हुए कुछ लोग प्रेजेंटेशन देते हैं, कुछ लोग स्पीच देते हैं, और कुछ लोग जो आते हैं जो ऑडियंस में बैठे रहते हैं वो उन लोगों का जो मोटिव्स होता है वो सिमिलर होता है। ठीक है, नीड्स वैल्यूज़ जो होती हैं वहाँ एक लर्निंग की होती है। ठीक है।
तो इस तरीके का ये जो Crowd होता है। इस थ्योरी में ये जो Crowd होता है, जैसे कि जनरली ये Crowd हेटर्ड और वायलेंस के लिए नहीं होता है, ठीक है, ये कुछ एनालाइज करने के लिए होता है, कलेक्टिव बिहेवियर होता है, ठीक है। तो मीन्स कि जो फर्स्ट हमने Classical Theory देखी थी उसमें अनकॉन्शियस माइंड के थ्रू अपने एग्रेशन और एंगर को आ, बाहर निकालते हैं लोग, ठीक है। और जो कन्वर्जेंस थ्योरी होती है उसमें कॉन्सेप्चुअल एनालाइज होता है, हम वहाँ पर टुगेदर होके एक साथ होकर कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। ये दूसरा आ, क्या हुआ, Crowd हुआ। अब आते हैं थर्ड पे, group mind theory. Group mind theory को सबसे पहले लेबन ने राइट किया था Group Mind Theory को 1892 में। फिर उसके बाद मैकडूगल ने अपनी बुक में बुक लिखी थी द ग्रुप माइंड 1920 में। उसके बाद बहुत सारे जो social psychologist social psychologist हैं जैसे Spinoza, Trotter, Durkheim and Allport. I hope ये अगर प्रोनाउंसिएशन अगर गलत हो तो सॉरी उसके लिए। तो इन सभी लोगों ने क्या किया था, फिर उसके बाद डेवलप किया था, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी इन्होंने बोला था कि the individual in the crowd loses his individuality and become a part of the crowd, ठीक है। अपनी इंडिविजुअलिटी लोग क्या कर देते हैं, लूज़ कर देते हैं अगर वो Crowd में आ जाते हैं, क्योंकि वो उस Crowd का हिस्सा बन जाते हैं। Become a part of the crowd and which come to develop its own crowd consciousness, ठीक है। इसमें कॉन्शियसनेसली अपने जो Crowd है उसको डेवलप करते हैं। बेसिकली ये जो Crowd है ये इमोशनली ज़्यादा बेस्ड होता है, इसमें स्लोगन्स, अपील्स एंड सजेशंस होते हैं। इट्स एक्शन और less rational and more emotional होता है। It becomes easily excited and act in a hypnotic way, ठीक है। मतलब इमोशनली ज़्यादा सोचते हैं इस थ्योरी में, ठीक है, जो Crowd होता है, ओके। अब यहाँ पे मैकडूगल ने एक अपनी डेफिनेशन दी थी, उसमें कहा था कि every group has a mind of his its own. The group mind is not a mere collection of the mind of all the individual member of the group. The group mind has the power of influencing the mind of the individual. It is because of the power of the group mind that the the thinking of the individual changes when he become a member of the group, ठीक है। मीन्स कि अगर इस ग्रुप का कोई पर्सन मेंबर बनता है तो उसका जो क्या होता है कि उस ग्रुप के थॉट्स और माइंड क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का ग्रुप होता है जो पॉजिटिव होता है, इमोशनली होता है, स्लोगन्स और इमोशन के थ्रू इस पे वर्क करता है।
ओके, तो बेसिकली ये जो थ्योरी है ये कॉन्शियस माइंड पे ज़्यादा फोकस करती है। आप एक एक एग्जांपल ले सकते हैं कि जो मोटिवेशनल स्पीच अगर कोई दे रहा है तो वहाँ पे एक क्राउड कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। आप आ, किसी बहुत ही संदीप माहेश्वरी का ही ले लीजिए, वो कहीं पे मोटिवेशनल स्पीच गए हैं तो उनकी बातों को सुनकर आप क्या होगा, आपका माइंड चेंज होगा क्योंकि आप उस ग्रुप के मेंबर बने हुए हैं। तो वहाँ पे कॉन्शियस माइंड आपका क्या होता है, वर्क करता है, ठीक है, और इमोशनली वर्क करता है। ओके, आप इमोशनली अपने माइंड को, अपने थॉट को चेंज कर सक करते हैं। ओके, मोटिव आपको एक मिल जाता है, मोटिवेशन मिल जाता है। तो ये इस तरीके का क्या होता है, थ्योरी है, ठीक है, एक इस तरीके का ग्रुप है, क्राउड है। तो आई होप ये थ्योरीज जो हैं आपको समझ में आई हो, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ एंड चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं और भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेकर आती रहूँगी। सो मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.